नो ड्यू या No due certificate का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। No due certificate जो है वो एक ऑफिशियल डॉक्यूमेंट होता है जो ये वेरीफाई करता है कि उस ऑर्गेनाइजेशन में या उस व्यक्ति का या उस संस्था का कोई भी जो ड्यू है, कोई भी पेमेंट बकाया नहीं है। यानी कि ये कई तरीके से इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो मान लीजिए आप किसी कॉलेज या यूनिवर्सिटी को छोड़कर दूसरे कॉलेज या यूनिवर्सिटी में जाते हैं तो उससे पहले आपको No due certificate लेना होता है कि उस कॉलेज या यूनिवर्सिटी के कोई भी पैसे आप पर बकाया नहीं है। इसी तरीके से किसी कंपनी को छोड़कर आप जाते हैं, किसी दूसरी कंपनी में जाते हैं, तो तब भी आपको ये No due certificate लेना होता है। इसी तरीके से कोई भी लोन अगर आप ने लिया है तो वो लोन क्लोज़ आप जब करवा देते हैं, पूरा लोन आपने पे कर दिया, तो उसके बाद भी No due certificate आपको लेना होता है। और इसके अलावा भी कई बार आपको अलग-अलग चीज़ों के लिए No due certificate लेना होता है कि आपका कोई भी पैसा बकाया नहीं है। और कई बार कंपनीज़ को भी ये No due certificate लेना होता है कि उनका टैक्स का या किसी चीज़ का कोई पैसा बकाया नहीं है, कोई पैसे उनको अभी देने नहीं है, उनके उन्होंने सारे पैसे भर दिए हैं, तो उसके लिए जो certificate दिया जाता है उसे No due certificate कहते हैं। और इसका मतलब होता है कि कोई भी राशि बकाया नहीं है, वो इस बात का प्रमाण पत्र होता है। तो इसके बारे में और डिटेल से पढ़ना चाहें तो आपकी स्क्रीन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप पढ़ सकते हैं, उसको और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।